नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे घर पर ही खुद बनाए आंवला की चाय, जो वजन तो घटाएगा ही, साथ में शुगर को भी कंट्रोल करती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। स्वाद में खट्टा और औषधीय गुणों से भरपूर आंवला का सेवन सेहत के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। वहीं इसकी चाय का सेवन किसी रामबाण औषधि से कम नहीं है। जी हाँ, आंवले की पत्तियों की चाय डायबिटीज से लेकर मोटापा कम करने में मददगार होती है। चलिए आज हम आपको बताते हैं कि आंवले की पत्तियों के बेहतरीन फायदे और इसे बनाने का तरीका। आंवले की चाय की विधि। एक पैन में डेढ़ कप पानी उबालें, फिर इसमें एक चम्मच आंवला पाउडर, अदरक, दो तीन पुदीने की ताज़ा पत्तियां डालकर कम से कम दो मिनट तक उबालें। जब चाय अच्छी तरह पक जाए तो इसे गैस से उतार लें। अब इसे छानकर शहद मिलाकर चाय की तरह पिएं। चलिए अब आपको बताते हैं आंवले की चाय पीने के फ़ायदों के बारे में। डायबिटीज़ में फ़ायदेमंद। फाइबर से भरपूर आंवले की चाय खून में शुगर को क्रमिक या धीरे धीरे रिलीज़ करती है। इससे शुगर लेवल कंट्रोल रहता है, जो डायबिटीज़ मरीजों के लिए फ़ायदेमंद है। वहीं रोजाना इसका सेवन टाइप टू डायबिटीज़ नहीं होने देता। इम्यूनिटी बढ़ाए। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर रोजाना एक कप आंवले की चाय पीने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। इससे न सिर्फ आप कोरोना वायरस से बचे रहेंगे, बल्कि यह मानसून में होने वाली बैक्टीरियल और वायरल बीमारियों से भी बचाव करता है। सर्दी खांसी से राहत। इस चाय का सेवन मानसून में होने वाली सर्दी खांसी, जुकाम और गले में खराश से भी राहत देता है। साथ ही इसका सेवन वायरल फीवर में भी फायदेमंद है। आंखों के लिए फायदेमंद। आंवला की चाय मोतियाबिंद, colour blindness, dry eye syndrome या कमज़ोर नज़र वालों के लिए भी गुणकारी है। इसके अलावा इससे मानसून में होने वाली एलर्जी की समस्या भी नहीं होती। फंगल इन्फेक्शन। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करने में मदद करते हैं। बॉडी को करे डिटॉक्स। यह शरीर में मौजूद विषैले टॉक्सिन को बाहर निकालती है, जिससे बॉडी डिटॉक्स होती है। इससे आप गंभीर बीमारियों से बचे रहते हैं। पाचन क्रिया रखे दुरुस्त। इस चाय का सेवन करने से डाइजेशन सिस्टम भी सही रहता है। इससे आप कब्ज, एसिडिटी, भूख ना लगना, पेट में इन्फेक्शन और दर्द से बचे रहते हैं। दिल को रखे स्वस्थ। इससे ब्लड सर्कुलेशन और कोलेस्ट्रॉल लेवल सही रहता है, जिससे आप दिल की कई बीमारियों से बचे रहते हैं। साथ ही इससे खून का थक्का नहीं बनता, जिससे हार्ट अटैक का खतरा कम होता है।
डिप्रेशन और तनाव, इससे तनाव, एंग्जाइटी और डिप्रेशन जैसी मानसिक परेशानियां दूर रहती है। साथ ही इससे मूड बेहतर होता है और दिन भर शरीर में एनर्जी बनी रहती है। कैंसर से बचाव, यह शरीर में मौजूद कोशिकाओं को खराब होने से रोकती है, जिससे कैंसर से बचाव होता है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने आपको बताया घर पर कैसे बनाएं आंवला की चाय, जिससे वजन तो घटेगा ही, साथ में डायबिटीज़ की परेशानी भी दूर होगी। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए। अगर आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जरूर शेयर करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाएँ। लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Keep sharing and keep supporting us. हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.